मीन राशि पर राहु चल रहा है और यह राहु आपके दैनिक जीवन में क्या प्रभाव देने वाला है, अर्थात इसका आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, यह राहु आपको अच्छा फल देगा या बुरा फल देगा। चाहे आप नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं या फिर आपका कोई अपना निजी कार्य है, घर गृहस्थी का कार्य करने वाले लोग, विद्यार्थी लोग, बच्चे आदि सभी लोगों के बारे में जानकारी दूंगा कि मीन राशि पर जो राहु है आपके ऊपर क्या प्रभाव करने वाला है। अगर आप राहु के कारण परेशान हैं तो लास्ट में आपको उपाय भी बताऊंगा कि इसके निवारण के लिए आपको क्या करना चाहिए। तो आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, तभी आपको सारी जानकारी मिल पाएगी। अगर हम बात करें मीन राशि की, तो मीन राशि पर एक तो शनि की साढ़े साती का प्रभाव भी है, दूसरी चीज राहु भी इस राशि पर आ चुका है। तो मैं आपको ये बताऊंगा कि राहु अभी आपको क्या फल देने वाला है। वैसे तो सबसे पहले आपकी जन्म कुंडली में राहु की स्थितियां कैसी बनी हुई है, तो उसी अनुरूप जो है आपको इस राहु का गोचर फल दिखाई देगा। अर्थात आपकी अगर जन्म कुंडली में राहु अच्छी स्थिति में है तो आपको इसका फल अच्छा मिलेगा। जब तक यह मीन राशि पर रहेगा तब तक आपके काम जो है बहुत तेजी से होंगे। परंतु अगर राहु आपकी जन्म कुंडली में खराब स्थिति में बैठा है या फिर आपकी जन्म कुंडली में राहु का अच्छा वर्गोत्तम नहीं बन रहा है, तो राहु आपको तब तक परेशान करता रहेगा जब तक यह मीन राशि पर रहेगा। अब अगर min Rashi पर राहु की गोचर की फल की बात करें तो यह आपके लिए कुछ संघर्षमय स्थितियां बना सकता है। अगर आप किसी कार्य को सफल करने के लिए पहले से मेहनत कर रहे हैं तो वह कार्य आपका देर में सफल होगा। आपको कभी-कभी ऐसा भी लग जाएगा कि आप बेकार की मेहनत कर रहे हैं, ना तो आपको उस कार्य में कोई रिजल्ट लग रहा है, ना तो उस कार्य में कोई सफलता मिल रही है। ऐसी स्थितियां आपके साथ बन सकती हैं। आपके गुप्त शत्रु भी आपके कार्य को बिगाड़ सकते हैं, इसलिए आपको हर जगह से सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। आपके सामने कहीं उलझने आ सकती हैं, कहीं संघर्ष की स्थितियां बन सकती हैं। आपको धैर्य रख करके कार्य करना है। अपने स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। अचानक स्वास्थ्य खराब होने से आपको दवाइयों का सेवन भी करना पड़ सकता है। सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी आदि तथा लू आदि, एलर्जी आदि चीजों से आपको बचाव करना चाहिए।
ऐसा नहीं है कि min राशि पर राहु के आ जाने से आपको खराब ही फल मिलेगा, आपको अच्छा फल भी मिलता दिखाई देगा। ऐसा कभी-कभी होगा कि अचानक आपको लाभ हो गया तथा अचानक आपके खर्चे भी बढ़ सकते हैं, ऐसी ज्यादा संभावना आपके साथ बनी रहेगी। आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से राहु आपको फल देगा, परंतु हल्की फुल्की उलझने राहु के कारण आपके साथ बनी रहेगी। कभी-कभी आपके साथ ज्यादा उलझन बन जाने से आपके साथ ऐसी स्थितियां बन जाएंगी कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन सा कार्य सही रहेगा, कौन सा गलत रहेगा। अनेक भ्रमण की स्थितियां दिमाग में आपके चल सकती हैं। ऐसी स्थिति में आपको धैर्य रखना चाहिए। ध्यान ये रखें कि आप जल्दबाजी में निर्णय न लें, फल आपको अवश्य मिलेगा। ऐसा नहीं है कि राहु आपकी राशि पर आ गया और आपको ये हर समय परेशान करता रहेगा, ऐसा नहीं है। आपकी मेहनत का फल, आपकी भक्ति का फल आपको अवश्य मिलेगा। हाँ, ये आपको हल्की फुल्की उलझने अवश्य दे सकता है, बस यह आपको निर्णय लेने में परेशानी करेगा। बस ध्यान ये रखें कि आपने अगर थोड़ा सा भी गलती करी और गलत निर्णय लिया तो आपको परेशानी उसी निर्णय से होगी, अन्यथा राहु आपको किसी कार्य के प्रति ज्यादा प्रभाव नहीं देगा। जो आपका दैनिक कार्य है वह भी होता रहेगा, उससे आपका लाभ भी होता रहेगा। आपको खर्च थोड़ा संभाल के करना चाहिए। आपके घर में मांगलिक कार्य भी होगा। आप अच्छे पद की ओर भी धीरे-धीरे अग्रसर होते रहेंगे। नौकरी में भी आपको अच्छा लाभ दिखाई देता रहेगा, परंतु थोड़ा काम का उलझन आपके ऊपर ज्यादा बढ़ सकता है, जिस कारण से आपको सरदर्द, तनाव आदि की समस्या भी बन सकती है। किसी से क्रोध में आपको नहीं बोलना है, बस यही ध्यान रखें। भूमि, मकान, वाहन का भी आपको धीरे-धीरे लाभ होता रहेगा। जो लोग नई नौकरी ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, नई नौकरी आप लोगों को अवश्य मिलेगी, परंतु थोड़ा आपको धैर्य रख करके और मेहनत को बढ़ाना चाहिए और प्रयास करना चाहिए। जिन लोगों का अपना बिजनेस व्यापार है उन लोगों को विशेष सतर्क रहने की आवश्यकता है।
लाभ हानि की स्थितियां आपको दिखाई देगी। पैसों के मामले में विशेष सतर्कता बरतें, किसी को अचानक पैसा न दें, बिना सोचे समझे पैसा आपको नहीं देना है, अन्यथा उन पैसों के आने में आपको काफी समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा। अगर वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में कुछ कुछ उलझन बनने की संभावना भी बन रही है। आपको क्रोध में नियंत्रण रखना जरूरी होगा। विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो विद्यार्थियों को मेहनत करने के बाद ही सफलता मिलने की ज्यादा संभावना रहेगी। अगर किसी सब्जेक्ट के प्रति आपने लापरवाही दिखाई तो निश्चित रूप से आपके उस सब्जेक्ट के प्रति नंबरों में अवश्य ही कमी आपको दिखाई देगी। जो महिलाएं घर का कार्य करती हैं या नौकरी करती हैं उनके लिए घर की उलझनें कुछ कुछ बनी रहेगी। स्वास्थ्य के प्रति भी आपको सतर्क रहना पड़ेगा। हाथ पैरों में दर्द की संभावना तथा सरदर्द आदि, दांत दर्द आदि की संभावना इस समय ज्यादा बन सकती है। आपको स्वास्थ्य के प्रति विशेषकर दवाइयां लेनी ही पड़ेगी। अगर बच्चों की बात करें तो बच्चों के लिए चिड़चिड़ापन ऐसी संभावना हो सकती है या स्वभाव में उनका कुछ तेजी बन सकती है। ऐसी स्थिति में बच्चों की ग्रहों के हिसाब से उपाय करना सही रहेगा। अब मैं आपको उपाय बताता हूं कि आपने उपाय क्या करना है। वैसे अगर देखा जाए तो मीन राशि पर जो राहु चल रहा है वह इतना प्रभाव आपके ऊपर नहीं देगा। डिपेंड ये करेगा कि आपकी जन्म कुंडली में जिस स्थिति में राहु होगा उसी के अनुरूप आपने उपाय करना है। अगर आप किसी चालीसा का पाठ आदि करते हैं तो वह भी सही रहेगा। अगर आपको ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि आप बहुत पहले से उपाय कर रहे हैं और आपको उस उपाय करने से कुछ फायदा नहीं मिल रहा है, तो आप अपनी जन्म कुंडली दिखा करके नवग्रहों का पूजन आदि आप जो है कुंडली के हिसाब से उचित उपाय भी कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको तुरंत ही लाभ होगा। विशेष करके वह लोग ज्यादा ध्यान दें जिन लोगों को समस्याएं हो रही है, तो वह लोग जो है अपनी जन्म कुंडली के हिसाब से उचित उपाय करें। राहु के लिए वैसे आप राहु चालीसा शिव चालीसा, दुर्गा चालीसा, हनुमान चालीसा आदि, या फिर आप किसी इष्ट मंत्र आदि का जाप आदि करते हैं तो राहु का आपके ऊपर प्रभाव नहीं होगा। ज्यादा जानकारी के लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, आपको मैं पूरी जानकारी बता दूंगा।